नमस्कार दोस्तों, अ, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel DJ sir classes. हम लोग यहाँ पर आज लेकर आए हैं दिल्ली पुलिस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर। आज का सेशन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, बहुत आपके क्या है एनर्जेटिक होने वाला है। और वे बच्चे जो दिल्ली पुलिस में कांस्टेबल बनने का सपना देख रहे हैं, उन लोगों का आपके सपना जो है एक कदम आगे निकलने वाला है। तो फटाफट क्लास से जुड़ जाइए, क्लास को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलो अभी हम ज्यादा समय नहीं गवाते हैं और फटाफट क्लास को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो ये आपके पास क्या है, क्वेश्चन पेपर का पहला क्वेश्चन जो है आपके सामने है, ठीक है ना। और दिल्ली पुलिस के प्रीवियस ईयर आपके पास क्वेश्चन जो है वहां से क्वेश्चन है। और आपसे क्वेश्चन क्या पूछा गया था, आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि ए किसी काम को 40 दिनों में और बी उसी काम को 50 दिनों में कर सकता है, तो उन्हें एक साथ मिलकर 5 दिनों तक काम किया, लेकिन फिर बाद में बी ने काम छोड़ दिया, है ना, फिर बाद में बी ने काम छोड़ दिया। शेष काम को आपके क्या है ए भाई साहब अकेले कितने दिन में पूरा करेंगे। बात समझ में आ गई? भाई नॉर्मल बातचीत होती है। देखो क्या होता है कि मैंने ठेका लिया, है ना, काम करने के लिए ठेका लिया और फिर बाद में मैंने कहा कि यार मेरे से अकेले से पूरा होगा नहीं, हम दो लोग मिलकर उस काम को पूरा करेंगे, है ना, हम दो लोग मिलकर उस काम को पूरा करेंगे। अब क्या हुआ, काम का ठेका तो मैंने लिया हुआ है, अगले बंदा जो मेरी मदद करने वाले आया है उसने थोड़ी ठेका लिया हुआ है मेरी मदद करने का। अब 5 दिन उसने मेरे साथ काम किया, उसके बाद वो काम छोड़ के चला गया, फिर बाद में वो काम मेरे को करना पड़ेगा। ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि बताइए मैं अकेला उस काम को कितने दिन में पूरा करूंगा, है ना, मैं अकेला उस काम को कितने दिन में पूरा करूंगा। अच्छा पहली चीज तो देखना, ये हम ए रहा, ये रहा आपके पास बी। ए कितने दिनों में करता है, बोले 40 दिनों में करता है। बी कितने दिनों में करता है, बोले बी जो है 50 दिनों में करता है। अब देखो यार यहाँ काम का कोई अता पता नहीं है, है ना, तो सबसे पहले आपको काम मान, मांगना पड़ेगा। काम जो है वो एक यूनिक आपके वर्क मान, मानना पड़ेगा। तो देखो काम हम कैसे मानते थे, अगर आपने इसकी बेसिक क्लासें नहीं देखी ना तो dj sir classes के यूट्यूब चैनल पे जाइए, वहां पर मेरी प्लेलिस्ट अवेलेबल है। उस प्लेलिस्ट में आपको ल स प म स प टाइम एंड वर्क सभी के आपके पास चैप्टर के बिल्कुल बेसिक क्लासें मिल जाएगी, ठीक है ना, तो वहां पर आप जाके पढ़ सकते हो। अभी फिलहाल काम मानने का तरीका क्या था कि भाई एलसीएम ले लो आप। अच्छा इसका और इसका एलसीएम कितना आएगा, बोले गुरुजी इसका और इसका एलसीएम आपके पास आएगा 200। ये हमारे पास क्या है, कुल काम है। ये क्या है हमारे पास, कुल काम है, ठीक है। अब आप बताओ अगर ये 40 दिन में 200 काम करता है, एक दिन में कितना काम करेगा, इसका इसमें भाग लगा दो, ये आपके पास आएगा आपके पास कितना, 5 का। अगर मान लो ये जो है आपके 50 दिन में 200 काम करके दे रहा है, मतलब बी 50 दिन में 200 काम करके दे रहा है, एक दिन में कितना काम करेगा, है ना। आप बोलोगे सर इसका भाग इसमें लगाओ, चार काम करेगा, है ना। अब प्रश्न क्या बोलता है कि शुरुआत में ए और बी ने दोनों ने मिलकर काम किया, तो ए व बी ने एक दिन में कितना काम किया होगा? बोले ए व बी ने एक दिन में चार और पांच नौ काम किए होंगे, तो फिर पांच दिन में कितना काम करेंगे? बोले गुरुजी एक दिन में अगर नौ काम कर रहे हैं ना तो पांच दिन में नौ पंजे पैंतालीस काम करेंगे, है ना। तो कितना हो जाएगा आपके पास, ये पैंतालीस काम करेंगे। अब आप भैया मुझे ये बताओ कि 200 में से 45 काम अगर हो चुका है तो रिमेनिंग कितना काम बचेगा? आप बोलोगे सर कुछ मत करो, आपके पास क्या जो 45 काम है ना घटा दो और ये आपके पास कितना होगा 155 काम बचेगा। इसका मतलब आपके जब बी जो है काम छोड़कर गया है ना, तो ए के पास कितना काम करने को पड़ा था? बोले ए को 155 काम करना था। अब अगर ए भैया एक दिन में पांच काम निपटाते हैं तो 155 काम कितने दिन में निपटाएंगे? आप बोलोगे कि गुरुजी 31 दिन में आपके पास काम निपटेगा। क्लियर? तो 31 दिन में काम निपटेगा, मतलब ए अकेला बाकी बचे काम को आपके 31 दिन में आपके निपटा देगा। कहां है भैया 31? ये रहा 31, ये आपका विकल्प सही है और बाकी जो है उसे आप ठंडे बस्ते में डाल दो, ये गलत विकल्प है। I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। अभी अगर ये क्वेश्चन समझ में आया ना तो इसका अगला क्वेश्चन भी समझ में आएगा। तो चलो फटाफट अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, ठीक है। कम से कम टाइम में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन करने हैं, ठीक है ना। और अगर मैं ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन करूंगा तो फिर आपको कम से कम समझाऊंगा, है ना। बातें भी आपके साथ कम से कम होगी, लेकिन यार बातों का क्या करें, बातें तो आपसे बहुत सारी करनी है मेरे को। आप देखो, एक साधारण ब्याज की वार्षिक दर 9% से बढ़कर यदि आपके 13 से ही 1/2% हो जाती है तो वार्षिक ब्याज जो है 3690 रुपए बढ़ जाता है, ठीक है। तो आप बताइए आपके मूल धनराशि रुपए में कितनी होगी? तो अगर मान लो आपने चैप्टर बहुत बढ़िया तरीके से पढ़ रखा है ना तो बहुत अच्छा, नहीं पढ़ रखा है तो और अच्छा। फिर मैं क्यों हूं, मैं बताऊंगा ना आपको। आप बताओ 9% थी, 13.5 हो गई, बड़ी कितनी? आप बोलोगे साहब 9 और आपके पास 13.5 तो 4, 4.5, तो 4.5% को क्या मैं 9/2% लिख सकता हूं? आप बोलोगे गुरुजी यही तो लिखा है, 4.5% ही तो लिखा है, बस लिखने का थोड़ा सा स्मार्ट तरीका यार। दशमलव वशमलव से डर लगता है ना बहुत से बच्चों को, पता है दशमलव का फोबिया होता है, है ना। तो जिन बच्चों को दशमलव का फोबिया होता है ना, वो हमसे इलाज करवाने आ जाए, हम किसी में आपके दशमलव लाएंगे ही नहीं, आपके दशमलव को आपके क्या साधारण भिन्नों में कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है ना, और आपकी समस्या का समाधान कर देंगे। तो अभी आप देखना, साधारण ब्याज की वार्षिक दर यहां से यहां पहुंची, 4.5 का इंक्रीमेंट लगा, 4.5 मतलब आपके 9/2 हो जाती है, तो वार्षिक ब्याज जो है इतना बढ़ जाता है एक साल का आपके पास, मतलब इतना जो है वो किसके बराबर है आपके थ्री सिक्स नाइन ज़ीरो के बराबर है, ये कहना ये चाह रहा है। अच्छा एक बात बताओ, सिंपल इंटरेस्ट वो इंटरेस्ट है जो हमेशा प्रिंसिपल पर लिया जाता है, है ना, साधारण ब्याज, और वो भी एक साल के लिए है। तो ये जो दर बढ़ा है ना, वो किस पे बढ़ा होगा, आपके पास मूलधन पे बढ़ा होगा। ये जो पैसा बढ़ा है ये मूलधन पर बढ़ा होगा। इंटरेस्ट हमेशा मूलधन पे लोगे, सिंपल इंटरेस्ट तो, तो आपके पास ये जो है वो इसके बराबर है। अब अगर मैं ये पता कर लूं कि हंड्रेड परसेंट का वैल्यू क्या है, तो फिर मुझे आपके पास क्या है ये पता लग जाएगा कि इसका मूलधन क्या है, है ना। साधारण ब्याज की परिभाषा ये होती है यार, है ना, मूलधन पर लिया गया ब्याज जो है वो साधारण ब्याज कहलाता है। ऐसा ब्याज जो सदैव मूलधन पर लेते हैं उसे सिंपल इंटरेस्ट आपके कहते हैं। तो आप देखो यहां से काटो इसको, तो देखो काटेंगे नौ से ये एक बार, नौ से ये चार बार, और आपके पास एक बार और ये जीरो बार। क्लियर। अभी आपके पास क्या, यहां से हम बात करें तो इसको इधर की तरफ भेज दो, तो इन भैया को मैं इधर की तरफ भेज देता हूं, है ना। तो ये आपके पास एक प्रतिशत का मान जो है वो कितना हो जाएगा, एट टू, और आपके पास क्या है जीरो, है ना। एक प्रतिशत की वैल्यू जो है वो क्या हो जाएगी आपके पास, सौ प्रतिशत की वैल्यू कितनी हो जाएगी, बोले दो बिंदी और बढ़ा दो गुरुजी, तो सौ प्रतिशत का मान आ जाएगा। तो अभी आपके पास आंसर दिख रहा होगा आपको ये, है ना, ये रहा आपके पास ऑप्शन नंबर आपके सी, सी मतलब आपके तीन, है ना। तो ये आपके क्या है, कमेंट बॉक्स में ऐसे मत लिखना कि गुरुजी को आपके तीन नजर नहीं आ रहा, तीन को सी पढ़ रहे हैं, है ना। तो ये चीज आपने नोट करनी है, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपके पास तीन जो है वो राइट ऑप्शन होगा। अब इसके बाद देखो आगे बात करते हैं अपन। एक महिला को मंदिर तक पैदल जाने और वहां से सवारी से वापस आने में तीन घंटे दो मिनट का समय लगता है। आप देखना ये जो आपके पास महिला है वो आपके पैदल जाती है प्लस सवारी से वापस आती है, है ना। तो पैदल का समय और सवारी का समय आपके पास कितना है, ये आपके पैदल और सवारी का समय जो है वो तीन घंटे तीन घंटे और बीस मिनट का समय लगता है। यदि वह दोनों ओर के लिए सवारी का प्रयोग करती, मतलब सवारी से जाती और सवारी से आती, है ना, सवारी से जाती और सवारी से आती, ठीक है ना। तो इसका मतलब क्या है, आपके सवारी सवारी प्लस आपके सवारी, है ना, सवारी प्लस सवारी, तो आपको कितना आपके समय लगता, अगर आप ऐसा करते तो दो घंटे कम समय लगता, है ना। दो घंटे कम समय लगने का मतलब देखना, यहां जो तीन घंटे बीस मिनट का समय लगा है उसमें दो घंटे कम आपके समय लगता, तो आपको नहीं लगता कि एक घंटा और बीस मिनट का समय लगता, है ना। सवारी का मतलब है कोई रिक्शा विक्शा कर लिया होगा यार इसने, है ना, कोई ऑटो ऑटो कर लिया होगा, है ना, पैदल नहीं की मतलब ये। तो इतना समय आपके पास क्या लगता यदि वह दोनों ओर, क्वेश्चन यहां पर है, यदि वह दोनों ओर पैदल चलती है तो उसके द्वारा लिया जाने का समय का आधा समय कितना होगा, ठीक है ना। जो आपके पास अगर वो दोनों ओर पैदल चलती तो उसके और द्वारा लिए गए आपके समय का आधा समय क्या होगा, ठीक है ना, ये आपके पास है। अच्छा एक बात बताओ यार, अगर मैं इसको दो से गुणा कर दूं, आप समझना, अगर मैं इसको दो से गुणा कर दूं तो ये हो जाएगा ट्वाइस पैदल और ट्वाइस सवारी, ठीक है ना, और ये तो ट्वाइस सवारी है ही सही। और फिर बाद में आपकी क्या कर दूं, मैं इसको घटा दूं, है ना, फिर उसके बाद मैं क्या कर दूं, घटा दूं, है ना। तो आप बताओ ये ट्वाइस सवारी से ट्वाइस सवारी कट जाएगा कि नहीं कट जाएगा? बोले हाँ गुरुजी कट जाएगा, पक्का पक्का कट जाएगा। तो अभी आप देखना ट्वाइस पैदल, है ना, ये आपके पास क्या है, ट्वाइस पैदल, ये आपके पास क्या है, ट्वाइस पैदल बच गया, और यहां से ट्वाइस सवारी से ट्वाइस सवारी तो आपके पास आउट हो गया। घटा रहे हैं हम तो आपके पास क्या है, घटाने में टाइम क्या होगा। अच्छा देखो इसको दो से गुणा करके घटाना माना गलत हो जाएगा, अभी अर्थ का अनर्थ हो जाएगा ऐसे घटा दोगे तो। तो आप देखो इसको दो घंटे को डबल करेंगे तो ये आपके पास क्या हो जाएगा, छह घंटे, और इसका डबल करोगे तो कितना हो जाएगा, चालीस मिनट, है ना, एक चालीस मिनट, क्लियर। अभी आप देखो घटा दो यार इधर की तरफ तो कितना बचेगा आपके पास, पांच घंटे, और इधर बचेगा आपके पास क्या है, बीस मिनट। मैंने इसमें से इसको घटाया, ध्यान रखना इसको दो से गुणा करके मैंने ये लिखा है, फिर इसमें से आपके ये को घटाया है, है ना। तो अभी आपके पास कितना हो गया, पांच घंटे और आपके बीस मिनट। अब आपको क्या चाहिए कि आपके क्या है, दोनों ओर आपके पैदल चलती है तो उसके द्वारा लिए जाने वाले समय का आधा कितना होगा। अच्छा दोनों ओर आना और जाना, पैदल ये रहा और इतना टाइम ले रही है और उसका आधा टाइम पूछ रहा है, तो आप इसका आधा कर दो, इसका आधा कर दो, है ना। तो देखो पांच घंटे का आधा कितना हो जाएगा, बोले ढाई घंटे। ढाई घंटे का मतलब क्या होता है, ढाई घंटे का मतलब दो घंटे तीस मिनट होता है। इसका आधा करो तो कितना हो जाएगा, बोले दस मिनट। तीस मिनट में दस मिनट जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, चालीस मिनट। उत्तर क्या आएगा, बोले गुरुजी दो घंटे चालीस मिनट। क्या आएगा, दो घंटे चालीस मिनट। तो हमारा आंसर जो होगा वो दो घंटे चालीस मिनट होगा। बाकी विकल्प जो है वो रेस्पेक्टिवली गलत हो जाएंगे। बात समझ में आई, है ना। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर तीन, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन था, ठीक है ना। आप इस क्वेश्चन को ऐसे नहीं करना चाहते तो आप ऐसे भी कर सकते थे। आप देखना बेसिकली ये क्या है, ये समेशन है, ये क्या है आपके पास, समेशन है, और ये दो घंटे जो है वो क्या है, इंटरवल है। दो घंटे क्या है, इंटरवल है। अब आपको पूछना क्या है, पूछ क्या रहा है, पैदल चलने का समय। अब आप देखो पैदल चलने का समय हमेशा ज्यादा होगा, पैदल चलने का समय हमेशा क्या होगा, ज्यादा होगा, है ना। तो अगर पैदल चलने का समय ज्यादा होगा तो कुछ मत करो, दोनों को जोड़ के आधा कर दो, ये आपके पैदल चलने का समय आ जाएगा। अब आप देखो कितना हो जाएगा आपके पास, तीन और दो आपके पास पांच, पांच घंटे बीस मिनट, और पांच घंटे बीस मिनट का आधा करोगे तो यही चीज आके वापस रुक रही है, है ना। लेकिन खैर धीरे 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 धीरे, है ना, जल्दबाजी नहीं, पहले क्या करना है, होले होले, ठीक है ना, फिर उसके बाद हमें स्पीड बढ़ानी है, ठीक है। तो एक बार कर लो, फिर दो चार बार जब इस सवाल को करो तब ऐसे ही उड़ा देना सीधे, अभी आप देखना, दो संख्याओं का गुणनफल जो है वो आपके 9216 है, 9216 है, 9216 है। जब बड़ी संख्या को छोटी संख्या से विभाजित किया जाता है तो भागफल 16 और आपके शेषफल शून्य प्राप्त होता है, ठीक है ना। मतलब आपके पास क्या रिमाइंडर कुछ भी नहीं मिलता, प्राप्त होता है। उन संख्याओं के बीच का इंटरवल बताइए कि उन संख्याओं के बीच का अंतर क्या होगा, ये आपका क्वेश्चन है। तो यार मान लो संख्या आपके पास क्या है, फर्स्ट नंबर और सेकंड नंबर है ना, फर्स्ट नंबर ये आपके पास फर्स्ट नंबर और ये आपके पास सेकंड नंबर है, ठीक है। मेरे को चाहिए क्या, इन दोनों का इंटरवल चाहिए और इनका प्रोडक्ट इन भैया ने दे रखा है 9216, ये हमें मिल गया है, है ना। अब आप देखो, अगर ये फर्स्ट नंबर को मैं बड़ा मान लेता हूँ और सेकंड नंबर को मैं छोटा मान लेता हूँ, मान लो आपके फर्स्ट नंबर, अच्छा अगर फर्स्ट और सेकंड से आपको इरिटेशन होता है ना तो आप यूं कर लो यार, एक्स वाई बराबर 9216, आप ऐसे कर लो। कई बच्चे होते हैं जो फर्स्ट और सेकंड को देखकर आप इरिटेशन फील कर सकते हो, मैं नहीं चाहता कि आप इरिटेशन फील करो, मैं चाहता हूं आप थोड़े से कंफर्टेबल रहो। अब आप बताओ यहां से अगर x बड़ा है तो x बटा y, मतलब बड़े में छोटे का भाग लगाएंगे तो भागफल जो है वो कितना आ जाता है, बोले 16 आ जाता है, ठीक है। तो यहां से अगर x का मान निकालेंगे तो x का मान क्या हो जाएगा, बोले x बराबर सर 16y होगा, x बराबर क्या होगा, 16y होगा। तो बस आप x की जगह पर 16y रख दो। तो आप मुझे बताओ अगर मैं यहाँ पर आपके x की जगह पर 16y रखूं तो ये आपके पास कितना हो गया, 16 और ये y और फिर ये y बराबर आपके 9216। बस कुछ मत करो, सॉल्व करो और सॉल्व कर कर आपके पास क्या है, y की वैल्यू निकाल दो। देखो 16 से काटते हैं यार, कितनी बार जाएगा, सोलह पंजे अस्सी, पांच बार जा रहा है यार, है ना। ये आपके पास सोलह पंजे अस्सी, बचे कितना आपके पास, बोले सर अस्सी हुआ ना तो बारह बज गया, और फिर उसके बाद ये एक और आ जाएगा, कितनी बार जा रहा है, सोलह पंजे अस्सी, सोलह छंग और सात बार जा रहा है, है ना। और फिर उसके बाद कितना बच रहा है आपके पास, नाइन, तो ये आपके पास नाइन और सिक्स, सोलह छह, छह बार जा रहा है, है ना। अब चूंकि ये वाई स्क्वायर है तो यहाँ से y का मान निकालोगे ना तो ये आपके पास वाई स्क्वायर हो जाएगा और ये हटाओगे तो अंडर रूट लग जाएगा और मान आपके पास कितना आएगा, 24। अच्छा y की वैल्यू तो आ गई 24, है ना। अब y की वैल्यू अगर 24 आ गई है तो यहां से यार x का मान भी निकाल लो, है ना। X का मान निकालोगे तो कितना हो जाएगा, 16 इंटू आपके पास क्या है y, जिसका मान आपके 24 है, है ना। तो आप गुणा कर लो तो ये कितना हो जाएगा आपके पास 320 और आपके पास चौसठ, तो ये आपके पास वैल्यू हो जाएगी 384 और 384 में से 24 कम करोगे तो 60 आ जाएगा। ये रहा आपके पास आंसर, बाकी वाले जो हैं वो गलत हैं, है ना। क्लियर बात। तो आंसर आपके पास कितना हो जाएगा 360। तो तीन सौ चौरासी में से जब आप 24 कम करोगे ना तो आपके पास वैल्यू कितनी आएगी, 360 आएगी। तो ऑप्शन नंबर आपके पास जो डी है, चार विकल्प है, वो आपका राइट विकल्प होगा, ठीक है। आगे बात करें, यस, चलो आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि यदि x plus y plus z is और is to y minus z plus आपके पास क्या है twice w is to twice x plus x minus w is equal to two is to three is to one, तो आप इसका मान निकालिए, है ना। अनुपात का क्वेश्चन है, आपने ये वैल्यू निकालनी है, इसका मान क्या होगा, है ना, इसका मान क्या होगा, ये क्वेश्चन है आपका। तो चार विकल्प आपको दे रखे हैं, है ना। अच्छा पहले तो मुझे एक बात बताओ यार, अभी आपको ये समझ में आता है कि इसका मतलब ये है? बोले ये तो समझ में आता है ना गुरुजी, इसका मतलब ये है, इसका मतलब आपके पास क्या है ये है, इसका मतलब जो है ना, इसका मतलब इसका मतलब आपके पास ये है, ये तो समझ में आता है, क्यों समझ में नहीं आता, है ना। ये तो बहुत आसान बात है, शुरुआत में हम समझते हैं ना कि इसका मतलब ये होता है। अब आप बचाओ, इस पूरे का मतलब अगर दो है तो क्या मैं इसका मतलब एक और इसका मतलब एक मान सकता हूं? बोले हाँ गुरुजी मान सकते हो, एक और एक को जोड़ेंगे तो दो आ जाएगा, मतलब x का मान एक हो गया और y minus Z की वैल्यू भी आपके पास एक हो गई। बात देखो समझने की है, अगर आप समझोगे तो समझ में आ जाएगा, है ना। अब आप देखना अगला देख लेते हैं। अब बताओ यहाँ पर आपको ये वैल्यू दिख रही है? बोले हाँ गुरुजी ये और ये फोटो तो बिल्कुल एक जैसे दिख रहे हैं, तो इसका मतलब अगर यहाँ वन है तो ऑब्वियस सी बात है कि मान थोड़ी चेंज होता है यार। अगर मान लो आपने मान लिया वन तो फिर सब जगह वन ही मानना पड़ेगा, यानी कि यहाँ कुछ और मान रहे हो और वहां कुछ मान रहे हो, है ना, ऐसा नहीं हो सकता। अच्छा तो ये आपके पास वन हो जाएगा। अब आप बताओ इसका पूरे का मतलब तीन है, इसका पूरे का मतलब तीन है और इसका मतलब एक है। तो आप बताओ इस W का मतलब जब एक होगा, जब W का मतलब एक होगा तब इस दो को एक से गुणा करोगे और दो और एक आपके पास कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, क्योंकि इसका मतलब क्या बोल रहा है, ये तीन आएगा। तो मींस W की वैल्यू हमारे पास आ चुकी है, W की वैल्यू तीन है और आपसे पूछ क्या रहा है, अनुपात तीन आपके पास क्या है W, अच्छा तीन नहीं है, W की वैल्यू एक है, W की वैल्यू एक है। तो जैसे ही आपके W की वैल्यू एक दिखी, मुझे एक बात तो समझ में आ गया कि वैल्यू आपके पास क्या है, थ्री आ रही है। तो हमारा जो भी रेशो बन रहा है उसमें आखिरी वाला तीन है, तो ये भाई साहब गलत है इस हिसाब से, तो इस लॉजिक के हिसाब से ये विकल्प गलत है। ये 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 राइट हो सकते हैं क्योंकि यहाँ भी तीन है, यहाँ भी तीन है, यहाँ भी तीन है। बस हमें पता क्या करना है, आगे आपके पास क्या आएगा। चलो और बात करते हैं। अच्छा आप देखना यहां पर अगर हम बात करें तो आपके पास देखो W का वैल्यू भी है, बोले एक है ना गुरुजी, X का वैल्यू भी है एक है ना गुरुजी, तो पांच में से तीन जाएंगे तो क्या दो नहीं बचेंगे? आप बोलोगे यस, पांच में से तीन जाएंगे तो दो बचेंगे। तो इसका मतलब आपके पास सही विकल्प क्या होगा, ये आपके तीसरा विकल्प सही होगा, ये गलत विकल्प है, ये भी गलत विकल्प है और ये भी गलत विकल्प है। ठीक है, समझ में आ गया? बोले हाँ सर समझ में आ गया। इसमें समझने लायक कुछ था ही नहीं, बस आपको क्या करना था, थोड़ा सा हिसाब किताब करना था, बड़ा आसान क्वेश्चन था, है ना। और ऑप्शन नंबर जो थ्री है आपके तीन दो अनुपात तीन वो राइट हो जाएगा। क्लियर? चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या होने वाला है, एक धनराशि अर्धवार्षिक रूप से चक्रवर्ती चक्रवृद्धि किए जाने वाले 10% वार्षिक ब्याज की दर पर एक वर्ष के अंत में जो है वो कितनी हो जाती है, बीस हजार नौ सौ सैतालीस पॉइंट फाइव जीरो हो जाती है। उस धनराशि पर पहले की तीन गुनी ब्याज दर पर आपके चार सही दो बटा पांच वर्षों में प्राप्त होने वाला साधारण ब्याज आपके पास क्या है, रुपयों में कितना होगा। अच्छा सिंपल इंटरेस्ट निकालना है यार, पहला आपको दे रखा है ये और फिर उसके बाद आपके सिंपल इंटरेस्ट की वैल्यू निकालनी है। तो चलो निकाल के देखते हैं। अच्छा आपको पता है ना आपके पास वार्षिक ब्याज की दर है, है ना, और हिसाब किताब आपके अर्धवार्षिक कर रहे हैं, तो वार्षिक ब्याज की दर है और हिसाब किताब अर्धवार्षिक कर रहे हैं, मतलब पावर टू कंपाउंडिंग होगी ना, और कंपाउंडिंग कौन सी पावर पे होगी, दो पावर पे होगी। एक साल में दो छह महीने आएगी तो ये दो साल जैसा ट्रीटमेंट देगा। अब मुझे बताओ, अगर ये कह रहा है दस परसेंट आपके, अगर ये कह रहा है कि दस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर है, अगर ये आपसे कह रहा है कि दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर है, टेन परसेंट आपके पास क्या है, तो इसका मतलब क्या हुआ एक बटा दस, है ना, मतलब ये दस रुपए पर एक रुपए का इंटरेस्ट लेने की बात कर रहा है। इसका मतलब इसका मिश्रधन जो है वो ग्यारह बटा दस हो जाएगा। ये आपके पास मूलधन है तो मिश्रधन आपके पास क्या हो जाएगा, ग्यारह रुपए हो जाएगा। और अगर आपके हर छह महीने में की बात कर रहा है तो एक साल में दो बार होगा, है ना। इसका मतलब पता है क्या है, जो भी आपकी कॉस्ट प्राइस, जो भी आपका मूलधन होगा, जो भी प्रिंसिपल होगा, उस प्रिंसिपल का आपके पास क्या है, ग्यारह की पावर जो है, अपन इधर की तरफ एक मिनट रुको जरा यार, ना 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 यार, अर्धवार्षिक पर आपके रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना हो जाएगा, पांच हो जाएगा ना, पांच प्रतिशत हो जाएगा, पांच प्रतिशत लेना पड़ेगा ना। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर इससे हटाओ, हम्म ये आपके पास क्या है, पांच प्रतिशत रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा ना। आप देखो ये वार्षिक ब्याज की दर दी हुई है और हमें हिसाब किताब लगाना है अर्धवार्षिक, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट हाफ हो जाएगा। अभी आपके पास इसका मतलब होता है एक बटा बीस, मतलब क्या हो गया कि हर बीस रुपए पर एक रुपए का ब्याज लेने वाला है ये, ये आपके लेने वाला इक्कीस बटा आपके पास क्या है बीस, और इसकी पावर आपके पास दो। तो आपका जो भी प्रिंसिपल है और उसका हम करेंगे तो कितना हो जाएगा, फोर फोर वन डिवाइडेड बाई आपके पास फोर जीरो जीरो, है ना। ये जो है ये कितना आएगा, ये मिश्रधन आएगा, जो ये कह रहा है कि ये आएगा, है ना। कोई दिक्कत नहीं, हमारे कौन से पेट में दर्द होने वाला है। ये लो two zero nine four seven point आपके फाइव जीरो, ये रख दिया हमने। अच्छा अगर ऐसा होगा तो मुझे आपके पास क्या इसका मान चाहिए, अगर इसका मान मुझे पता लग जाता है ना तो फिर मैं आपके पास क्या इसी रेट ऑफ इंटरेस्ट पे ये भी निकाल लूंगा यार, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, बहुत आसानी से निकाल लेंगे, है ना। तो अभी इसका मान निकालना है तो इसको उठा के इधर ले आते हैं, और इसको उठा के जैसी इधर लेके जाएंगे तो ये आपके पास क्या है, रिवर्स हो जाएगी। आपको पता है ना किसी भी फ्रैक्शन को आपके पास क्या है, दाएं से बाएं की तरफ या बाएं से दाएं की तरफ लेकर आते हैं तो फ्रैक्शन रिवर्स हो जाता है। फ्रैक्शन क्या हो जाता है, रिवर्स हो जाता है। ये आपके पास कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा, इधर से उठा के इधर लाया और ये 400 बटा फोर फोर वन।
I hope ये चीज समझ में आई होगी। अब आप देखना आपके 10% वार्षिक वार्षिक ब्याज की दर पर आपको क्या करना है, यहाँ पर चार आपके पास क्या है, चार सही दो बटा पांच वर्षों के लिए प्राप्त होने वाला साधारण ब्याज निकालना है, जबकि पहले की तीन गुनी ब्याज की दर। अच्छा बताओ पहले कितनी थी, दस परसेंट, है ना, पहले थी कितनी आपके पास दस परसेंट, और दस परसेंट वार्षिक को तीन गुना करोगे तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना हो जाएगा, बोले सर तीस प्रतिशत हो जाएगा, है ना, तीस प्रतिशत हो जाएगा। तो आप बताओ तीस प्रतिशत सालाना लोगे तो चार साल तक कितने लोगे, बोले सर तीस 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 तीस, एक सौ बीस, है ना। तो चार साल में हम लेंगे एक सौ बीस प्रतिशत इंटरेस्ट का आएगा। अच्छा बताओ ये जो आपके पास तीस प्रतिशत रेट ऑफ इंटरेस्ट है, अगर आपके पास क्या है वर्ष के दो बटा पांचवें हिस्से पर इंटरेस्ट जाएगा तो दो बटा पांच, पांच छंग आपके पास तीन, छह दूनी बारह, तो बारह परसेंट गुरुजी इंटरेस्ट और जोड़ो, क्योंकि बारह परसेंट ये भी तो लेकर आएगा, तो आपके पास क्या इसमें बारह प्रतिशत रेट ऑफ इंटरेस्ट और जोड़ देते हैं, तो ये कितना हो जाएगा, बोले ये हो जाएगा सर एक सौ बत्तीस प्रतिशत का ब्याज ब्याज लगना है हमें हमारे मूलधन पर, और हमारा मूलधन ये पड़ा। तो सॉल्व करने की कोशिश नहीं करना वरना जिंदगी बर्बाद हो जाएगी, सही बता रहा हूँ, है ना। इसको अभी सॉल्व नहीं करना है, एक तो इसको सॉल्व करके लाओ फिर उसके साथ हिसाब किताब लगाओ, है ना। ये लो, इसका आपके पास क्या है एक सौ बत्तीस बटा और ये सौ, ये जो भी होगा ना ये इसका आंसर होगा, ये जो भी आएगा वो इसका आंसर होगा। बेसिकली इस मूलधन पर इस आपके पास क्या है रेट ऑफ इंटरेस्ट से इंटरेस्ट मैंने चार्ज कर लिया, अभी जो भी आएगा वो इनमें से कोई एक विकल्प होना चाहिए, है ना। अभी चलो देखते हैं अपन, आ, अभी जो है आउट करते हैं तो देखो ये दो बिंदी से दो बिंदी आउट हो गई, बोले यस सर दो बिंदी से दो बिंदी आउट हो गई, है ना। और कुछ कटने वाला पड़ रहा है क्या, बोले गुरुजी और तो कुछ कटने वाला दिख नहीं रहा, है ना। ये देखो चार और चार आठ और एक नौ, हो सकता है तीन से कुछ हो जाए हमारा, है ना, तो तीन से कैंसिल आउट कर देते हैं। तो तीन से आपके तीन एकम तीन, ये आपके पास कितना तीन चौक बारह, और ये आपके पास अगेन तीन से काट दिया मैंने, तो ये आपके पास कितना हो गया तीन चौक बारह, और फिर उसके बाद तीन चौक बारह। अगेन देखो बोले गुरुजी क्या दिख रहा है, चार एक पांच, सब तीन से फिर चला जाएगा, है ना, तीन से फिर चला जाएगा, लेकिन अभी यहाँ तो कुछ भी नहीं जा रहा है, इनमें से देख लो तीन से जा रहा है क्या, आप बोलोगे चार पांच नौ सात दो नौ नौ, यस सर सर तीन से चला जाएगा ये, तो तीन से कैंसिल आउट कर देते हैं। तो तीन से आपके पास कितना हो गया, तीन चौक आपके पास बारह, और उधर की तरफ आपके पास कितना दो, तो तीन नाम से ये हो गया, तीन से काटो यार, है ना, तीन छंग अठारह दो, तो ये आपके पास तीन नाम आपके पास सत्ताईस, और फिर दो ये आपके पास कितना, तीन अट्ठे आपके चौबीस और तीन दूनी आपके पास छह और तीन पंजे पंद्रह, ये वैल्यू आपके पास होएगी, तीन पंजे आपके पास पंद्रह, है ना, कट गया। अच्छा देखो इसको हटा दो यार, इसको हटा दो, मतलब भी नहीं आ रहा, फालतू में क्यों इरिटेशन लेते हैं। और ये आपके एक पॉइंट लगा दो इस जगह पर, बात खत्म, वेरी गुड, बात खत्म। तो यहाँ पर आपके पास ये आ गया। अब आप देखना वैल्यू हमारे पास क्या क्या बची है, वैल्यू हमारे पास आपके ये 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 बची हुई है। अच्छा एक बात बताओ जरा यार, है ना, ये मान हमारे पास बचा हुआ है और मुझे उनचास का भाग लगाना है, उनचास का भाग लगाने में प्राण निकलने वाले हैं, है ना, और एग्जाम हॉल में बैठे हो तो पक्का पक्का प्राण निकल जाएंगे, ठीक है ना। क्या यार, काश ये पचास होता ना तो मजा आ जाता, काश ये पचास होता तो मजा आ जाता, है ना। तो एक बात बताओ, उनचास को पचास करना कोई बहुत बड़ा गुनाह थोड़ी है यार, कर दो, अप्रोक्सीमेशन आएगा हमारे पास, उत्तर जो आएगा जो भी आएगा। तो मैं इसको पचास कर रहा हूं। अब देखो इसको पचास कर दिया, है ना, और इसको पचास करते से ही हम क्या करते हैं, मेरी एक इच्छा और कर गई इसको सौ बनाने की, इंटू दो से भी गुणा कर दिया, है ना। तो आपके पास क्या है, इधर भी आप दो से गुणा कर दो, इसको गुणा दो से गुणा करते से कितना हो जाएगा, चार दूनी आठ हो जाएगा, ठीक है। अब आपके पास क्या है, ये जो सौ बना है ना, ये सौ आपके पास क्या है, ये मामला खत्म, ठीक है, ये मामला खत्म। तो अभी आप देखना, अभी मेरे पास सॉल्व हो चुका है, नीचे के सारे भागम भाग जो है भाग चुके हैं। अब बचा क्या है आपके 69.8। अच्छा बताओ 69.8 जो है वो लगभग लगभग आपको 70 नजर आ रहा है कि नहीं आ रहा? आप बोलोगे गुरुजी हद हो गई अब तो यार, <laughs> ऐसे करोगे क्या? बोले यस, हम ऐसे ही करने वाले हैं। ये आपके पास क्या है 70, और ये आपके पास कितना हो गया 8, ये आपके पास 8 और ये आपके पास क्या है 44। बस गुणा कर दो यार, है ना, सात अट्ठे छप्पन, ये आपके पास कितना छप्पन, और ये आपके पास जीरो और इंटू आपके पास चौवालीस। क्लियर। इससे गुणा करना है, इससे गुणा करने के लिए आपके सबसे पहले चार से गुणा कर दो, फिर ग्यारह से गुणा कर देना। आप देखो इसको चार से गुणा करेंगे और इसको हम ग्यारह से गुणा करेंगे तो ये जीरो हो गया, ठीक है। और इधर की तरफ आपके पास चार छंग चौबीस का चार, दो, चार पंजे बीस और दो आपके पास बाईस, ठीक है ना। अब ग्यारह से गुणा कर दो तो इस जीरो को तो यार रेस्ट करवा लो, यहाँ पे ये रेस्ट कर रहा है। अब केवल इसको जो है हम ग्यारह से गुणा करते हैं तो चार, ये रहा चार, ये कितना हो गया छह, ये रहा छह, ये कितना हो गया चार, ये हो गया चार, ये कितना हो गया दो, ये हो गया दो, है ना। तो आंसर जो आ रहा है वो चौबीस हजार छह सौ चालीस से हल्का सा ऊपर आ रहा है, है ना। तो चौबीस हजार ये इसके नीचे वाले के तो वैसे ही हमने अरमान बिखेर दिए, ये तो आउट हो गया। अब चौबीस हजार से ऊपर ढूंढो, स्लाइटली ऊपर ढूंढना, हमने कोई बहुत बड़ा गुना नहीं किया है। तो चौबीस हजार से हल्का सा ऊपर आपके पास ये पड़ा पच्चीस हजार अस्सी, ये बहुत ज्यादा बड़ा है इसलिए, ये भी बड़ा है इसलिए उत्तर आपके पास ये होगा, ठीक है। और अगर आपको यकीन नहीं आता ना तो आप बटन दबा के देख लेना, आपका आंसर आ जाएगा, है ना। लेकिन एग्जाम हॉल में देखो आप जब फंसे तो आप कैसे निकले, ये बहुत मायने रखता है।
वरना उनचास का भाग लगाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है यार, मैं लगाऊंगा तो भी टाइम लगने वाला है और आप लगाओगे तो भी टाइम लगने वाला है। बात समझ में आ रही है? अभी आप इसको इससे गुणा करके जब इस पॉइंट पॉइंट समथिंग समथिंग से गुणा करते हैं ना तो आपका भी टाइम लगना है और मेरा भी टाइम लगने वाला है। और वहां गेम ही समय बचाने का है कि आप किस तरीके से कम से कम सही समय में सही अप्रोच की द्वारा लमसम आपके उत्तरों के पास, है ना। चार विकल्प इसलिए दे रहे हैं ना यार, इन विकल्पों का इस्तेमाल करो आप, है ना। हमने कर लिया इन विकल्पों का इस्तेमाल और हमारा आंसर इस तरीके से आएगा। I hope आपको ये जो अप्रोक्सीमेशन मेथड है ना वो अच्छा लग रहा होगा और आप इसको एंजॉय करोगे। इसके अलावा इसका इस्तेमाल भी करोगे, क्योंकि उनचास को पचास करना गुनाह नहीं है, है ना। आपके 69.8 को 70 लिखना भी गुनाह नहीं है, तो आप कर दो ना यार, जब गुनाह नहीं है तो करो गुनाह, ठीक है। अभी आप देखो अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, क्वेश्चन नंबर आपके सेवन। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या बोल रहा है, दो छात्र ए और बी को पुरस्कार राशि के रूप में 4400 रुपए का भुगतान किया गया। यदि ए को बी यदि ए को बी को भुगतान की गई राशि का 120% भुगतान किया गया तो अब बताइए बी को कितनी राशि रुपयों का भुगतान किया गया। ये बी का वैल्यू पूछ रहा है। अच्छा बताओ, ए को जो है बी को जो भुगतान किया है उसका 120% है, मींस ए को ज्यादा मिल रहा है, ध्यान देने वाली बात है। अच्छा बताओ 120% का फ्रैक्शन कितना होता है? अगर तुम एग्जाम में बैठे हो ना तो इतनी चीज तो तुम याद करके गए होंगे कि 120% जो है वो क्या है, छह बटा पांच है। और अगर ए को ज्यादा मिल रहा है तो ये हमारे ए भैया है और ये हमारे बी भैया है। ये भी आपने अपनी छोटी बचपन की क्लासों में पढ़ लिया होगा। अगर आपने बचपन की क्लासों में पढ़ा है तो आपको पता लग गया होगा कि अनुपातों का योगफल 11 है और 11 अनुपात में आप चार जीरो जी आपके 4400 बांट रहे हैं। और अगर 11 अनुपात का मतलब ये है तो एक आपके यूनिट का मतलब कितना होगा, 4, और फिर आपको बी का निकालना है तो 5 यूनिट का कितना होगा आपके 2000। तो आंसर आपके पास क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपके सेकंड आंसर राइट हो जाएगा। ये सारे भाई लोग जो है वो गलत बता रहे हैं। क्लियर? बड़ा आसान क्वेश्चन था, मासूम सा प्रश्न है ना, और दिल्ली पुलिस में कांस्टेबल बढ़ जाओगे अगर इस क्वेश्चन को राइट कर दोगे तो, है ना। तो ध्यान रखना ऐसे क्वेश्चन बिल्कुल भी गलत करके नहीं आने। अनुपात का क्वेश्चन कौन गलत करके आता है यार, दिमाग खराब है। एक वस्तु के अंकित मूल्य पर 15%, 20%, 18% के तीन क्रमिक छूटों छूट देने के बाद उसे आपके पास क्या है बाईस सौ तीस पॉइंट आपके वन जीरो रुपए में बेचा जाता है। उस वस्तु का अंकित मूल्य रुपए में क्या है ये आपको निकालना है। तो आपको क्या निकालना है, इंडेक्स प्राइस निकालनी है। क्या निकालनी है, इंडेक्स प्राइस निकालनी है। और कितने बट्टे लग गए, एक ये लग गया, एक ये लग गया, एक ये लग गया। अब आपके पास पता है बहुत सारे ऑप्शन है, बहुत सारे तरीके हैं, है ना। हम सबसे छोटे आपके तरीके की तरफ चलेंगे, है ना, इस प्रश्न को करने का। आप बताओ एक तरीका तो क्या है कि इस और इस बट्टे से समतुल्य बट्टा निकालो, फिर जो बट्टा आएगा उससे और उससे एक समतुल्य बट्टा और निकालो, फिर जो समतुल्य बट्टा आएगा वो आपके पास क्या है उसको इससे इक्वेट कर दो, मतलब हंड्रेड माइनस वो समतुल्य बट्टा डिवाइडेड बाई हंड्रेड माइनस समतुल्य बट्टा, और उसको इक्वेट करना है किससे, बाईस तीस दस में बेचा जाता है। और आपके पास क्या, फिर आप उसका इंडेक्स प्राइस निकाल लो। एक तरीका तो ये है, है ना। एक तरीका और है, है ना, हम रिवर्स कर सकते हैं, हम रिवर्स कर सकते हैं है ना। सिर्फ एक ट्रायल मार रहा हूं, है ना, क्योंकि देखो मुझे पंद्रह परसेंट दिया हुआ है, मुझे आपके पास क्या बीस परसेंट दिया हुआ है, मुझे दस परसेंट दिया हुआ है, है ना। तो इस तरीके देखो अगर आपने क्वेश्चन बहुत सारे लगाए हैं, जैसे कि मान लो आपने profit and loss and discount के पाँच सौ सात सौ क्वेश्चन लगा रखे हैं ना, तो इतने क्वेश्चन लगाने के बाद आपका खुद का आपके एक सिक्स सेंस होता है जो प्रश्न को देखते ही बोलेगा कि यार ये कर दे, यार ये क्वेश्चन पहले किया था, यार इस टाइप के क्वेश्चन में ऐसा आता है, है ना। आपको सोचो ना यार, वो आपको सीधा सीधा ऑफर कर रहा है कि जाओ समतुल्य बट्टा निकालो, है ना। तो इससे इससे समतुल्य बट्टा, इससे इससे समतुल्य बट्टा, ऐसे समतुल्य बट्टा निकालो, बहुत सारा टाइम खराब हो जाएगा यार। और आप में से कुछ बच्चों की इच्छा ऐसे कर रही हो कि माना कि अंकित मूल्य आपके पास क्या है, ये एक है। एक तरीका ये बता रहा हूं मैं आपको, आप में से कई बच्चों की इच्छा से कर रही होगी पंद्रह परसेंट डिस्काउंट काटेगा पिचासी परसेंट, पिचासी परसेंट मतलब आपके पास कितना हो जाएगा सत्रह बटा आपके पास बीस। अभी फिर कितना दे रहा है, बीस परसेंट डिस्काउंट दे रहा है, मतलब अस्सी परसेंट में सेल कर रहा है। अस्सी परसेंट को हम क्या बोलेंगे, अस्सी परसेंट को हम बोलेंगे चार बटा पांच, वेरी गुड। अब कितना दे रहा है, बोले अठारह परसेंट का डिस्काउंट दे रहा है यार। अठारह परसेंट का डिस्काउंट अगर दे रहा है तो कितने में निकाल रहा होगा, बोले अठारह परसेंट का डिस्काउंट दे रहा है तो ये बयासी परसेंट में निकाल रहा होगा। कितने में निकाल रहा होगा, बयासी परसेंट में निकाल रहा होगा। अब आप देखना, अगर दो प्रतिशत का वैल्यू जो है वो एक बटा पचास है, तो मैं अगर इसको नौ से गुणा कर दूं और इसको नौ से गुणा कर दूं, है ना, तो ये नौ दूनी अट्ठारह हो जाएगा। अरे एक मिनट रुको जरा यार, हाँ अठारह हो जाएगा, है ना। तो ये आपके पास कितना हो जाएगा, नौ बटा आपके पचास हो जाएगा। अब आप बताओ, पचास रुपए की इंडेक्स प्राइस पर नौ रुपए आप छोड़ने की बात कर रहे हो तो इकतालीस बटा पचास होगा कि नहीं होगा? बोले हाँ गुरुदेव, इकतालीस बटा पचास हो जाएगा। और ये करने के बाद ये वस्तु जो है वो कितने में बिकती है आपके पास, बाईस तीस पॉइंट आपके वन जीरो में, है ना। अब आप समझना, देखो टेक्निकली मैं इस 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 तरीके में क्यों आपके पास लूप होल बता रहा हूं, है ना। अब आपको एक के लिए इसको हल करना है, ठीक है। तो अभी आपके पास इसको काटो आप, ठीक है, इसको आप काटो, ठीक है ना, और काट कर आंसर निकालोगे आप। तो अभी आप देखना, काटना चालू करो, देखो सत्रह का भाग एक जाएगा क्योंकि जाएगा और नीचे की तरफ तो कटेगा, इकतालीस का एक भाग और लगाना पड़ेगा, दो भाग तो आपके सत्रह और इकतालीस के हो गए जो आपके प्राण खाने वाले हैं अभी, है ना। बाकी ये चार का भाग और पड़ा हुआ है एक, और फिर उसके बाद आपके पास ये एक गुणा पड़ा हुआ है। तो एक बात बताओ, दो बड़े बड़े भाग, एक तो सत्रह का भाग, इकतालीस का भाग, और बाकी रेस्पेक्टिवली तीन या चार गुणा, सॉरी चार का भी भाग एक, और फिर नीचे तीन के गुणा है। तो आप बताओ, आप भाग और गुणा की तरफ क्यों जा रहे हो, आप प्लस और माइनस की तरफ जाओ ना यार।
प्लस और माइनस तो बड़ा आसान है, है ना। तो मैं प्लस और माइनस की तरफ चल रहा हूं। अब इसके लिए क्या करना पड़ेगा, आप ऐसा करो कि आपने आपके मान लो कि यार ये उत्तर मेरा ये विकल्प राइट है, है ना, बस कुछ मत करना, बाबा जी का नाम लेना, है ना, और जो विकल्प आपको पहले बार आ जावे तो लगे यार बड़ा मस्त विकल्प है यार ये, है ना, तो बस उस विकल्प की तरफ आप चले जाओ, क्योंकि आपको प्रतियोगिता परीक्षाओं में विकल्प भी बड़े मस्त मस्त ही देता है, है ना। तो मान लो कि आपके पास चार हजार रुपए उस डब्बे के ऊपर लिखा हुआ है, है ना, और चार हजार रुपए उस डब्बे पे लिखा हुआ है और बाईस सौ तीस रुपए में वो चीज निकल गई है। तो आप बताओ पहले डिस्काउंट कितनी ली आपने? बोले गुरुजी पहले डिस्काउंट पंद्रह परसेंट की ली, है ना। वन परसेंट और टेन परसेंट के कॉन्सेप्ट अगर आपने नहीं पढ़े हैं ना, तो dj sir classes के यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल प्लेलिस्ट में आप मेरे मैथमेटिक्स की प्लेलिस्ट देखना, वहां पर आपको परसेंटेज में जो कॉन्सेप्ट पढ़ाया हुआ है वन परसेंट और टेन परसेंट का, वो आपके बहुत काम आने वाला है। आप बताइए ये क्या है? आप बोलोगे गुरुजी ये टेन परसेंट है। अगर इस चार सौ का आधा कर दोगे तो कितना हो जाएगा? बोले चार सौ का आधा करेंगे तो पांच परसेंट हो जाएगा, जो कि दो सौ हो जाएगा। तो चार सौ और दो सौ कितने हो गए? छह सौ। बोले हाँ गुरुजी छह सौ हो गए, है ना। तो छह सौ इसमें से कम कर दो, तो छह सौ कम करते से कितना हो जाएगा? बोले छह सौ अगर कम करेंगे तो ये आपके पास चौंतीस सौ में बिक जाएगी। लेकिन रुको भैया, अभी बिकेगी नहीं है, अभी हम क्या करेंगे, आपके वापस डिस्काउंट देंगे। अब आप बताओ बीस परसेंट का डिस्काउंट फिर कह रहा है, है ना, तो बीस परसेंट का डिस्काउंट आप फिर देख लो। तो बीस परसेंट का डिस्काउंट आप जैसे ही करोगे तो आप मुझे बताओ ये क्या है? बोले बहुत आसान सर, ये टेन परसेंट वैल्यू दिखा रहे हो आप। पीछे से एक अंक दबाने का मतलब टेन परसेंट होता है, पीछे से दो अंक दबाने का मतलब वन परसेंट होता है। तो आप देखो वन परसेंट तो चौंतीस है और टेन परसेंट आपके तीन सौ चालीस। अगर टेन परसेंट की वैल्यू थ्री फोर्टी है तो ट्वेंटी परसेंट का वैल्यू आपके पास सिक्स एटी हो जाएगा। तो ये आपके पास क्या हो जाएगा, सिक्स एटी हो जाएगा। तो यहाँ से आपके माइनस कर लें यार इसके अंदर से, तो ये माइनस कर लो आपके पास सिक्स एटी। माइनस करना तो बड़ा आसान है यार, माइनस करने में क्या है, है ना। तो ये आपके पास जीरो हो गया, दस में से आठ गए तो आपके पास कितना दो हो गया, और ये कितना बचा यार तेरह, इधर आ जाएगा आपके पास तेरह, और तेरह में से आपके छह जाएगा तो कितना बच जाएगा सात, और ये आपके पास दो, ये आपके पास कितना हो गया सत्ताईस सौ बीस रुपए में पड़ जाएगी। लेकिन ठहरो, वापस आपके पास अठारह परसेंट की डिस्काउंट दे रहा है ना यार ये, है ना, अठारह। अच्छा देखो ये गुणा भाग करने से तो ज्यादा बेटर है ये। अगर आपको लग रहा हो क्या इसमें टाइम खराब कर रहे हैं, टाइम खराब नहीं कर रहे, बहुत आसान है। अभी आप देखना अठारह परसेंट की डिस्काउंट दे रहा है, तो अठारह परसेंट क्यों निकालते हैं, ट्वेंटी परसेंट निकाल लो। आप देखो ये क्या है, बोले गुरुजी ये टेन परसेंट है, दो सौ बहत्तर इसका टेन परसेंट है, इसका डबल कर दोगे तो दो सौ का डबल करोगे तो चार सौ, और बहत्तर का डबल करोगे तो आपके पास वन फोर्टी फोर, तो पांच फाइव फोर फोर मतलब एक सौ चौवालीस और आपके चार सौ, तो कितना हो जाएगा आपके पास पांच सौ चौवालीस, ठीक है ना। तो ट्वेंटी परसेंट वैल्यू जो आई है ना, ट्वेंटी परसेंट वैल्यू हमारे पास क्या आई है, ट्वेंटी परसेंट वैल्यू उसकी आई है आपके पास फाइव फोर फोर।
अब एक बात बताओ, अगर मैं इस 20 परसेंट वैल्यू में से आपके 2 प्रतिशत वैल्यू घटा दूंगा तो क्या मुझे 18 परसेंट नहीं मिलेगा? आप बोलोगे यस सर मिल जाएगा। तो आप बताओ ये इसका 1 परसेंट वैल्यू है, ये रहा, मैंने पॉइंट लगा भी दिया, मेरा हाथ उधर पहुंच गया तो पॉइंट लग गया यार वहां पर, है ना। तो 27.2, 27.2 का डबल करो तो 2 परसेंट आएगा, और ये आपके पास क्या हो जाएगा चौवन पॉइंट चार। कितना हो जाएगा आपके पास चौवन पॉइंट चार। ये भैया चौवन और ये आपके पास पॉइंट चार। ये इसमें से मैंने दो प्रतिशत वैल्यू जो है ना वो घटा रहा हूं, क्योंकि इतना बड़ा गुणा भाग मेरे से हो नहीं रहा है, और मैं चाह रहा हूं कि यार यहाँ पे बहुत जोड़ बाकी लगा के कर लूं कैसे ना कैसे यार, है ना, नौकरी लगनी है बस। तो आपके पास क्या है, दस में से चार गए तो आपके पास कितना हो गया छह, ठीक है। और यहाँ पर आपके पास क्या हुआ तीन, और यहाँ हो जाएगा तेरह, तेरह में से चार जाएगा तो आपके पास नौ पॉइंट लगा दो, है ना। इसके बाद आपके पास वापस यहाँ तीन बचा, इधर उधार दोगे तो आपके पास तेरह, तेरह में से आपके पांच जाएगा तो कितना हो जाएगा आठ, है ना। और ये आपके उधार दिया हुआ था तो ये आपके पास क्या हो जाएगा four eighty nine point six, मतलब ये अठारह परसेंट वैल्यू निकाल के लाया हूं मैं। तो ये आपके पास four eighty nine point six, ये घटा दो आप, जो भी घटाओगे वो आंसर अगर वो आया जो कह रहा है तो ये विकल्प राइट है, और अगर नहीं आया तो ये विकल्प आपके पास क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा, है ना। चलो अभी आप देखो यहां पर हमने किया तो कितना बचा चार, ठीक है। ये नौ में से नौ जाएगा तो जीरो, ठीक है ना। और यहाँ पर आपके पास ग्यारह, ग्यारह में से आठ जाएंगे तो तीन, और ये आपके पास क्या बचेगा दो, और फिर आपके पास क्या है दो, तो आ गया ना बाईस, तीस पॉइंट आपके पास चार। इसका मतलब इस क्वेश्चन में जो है ना एक आपके एरर भी है और वो ये एरर है। यहाँ पर फोर जीरो आना चाहिए, वन जीरो आ रहा है। अगर ये फोर जीरो होता तो ये बहुत आसानी से कट जाता, है ना। और अगर मान लो आपके पास वन जीरो है तो ये कटने में बहुत प्रॉब्लम कर रहा है, है ना। आप इस तरीके से लगाओगे तो ये क्वेश्चन हो जाएगा। तो इसका मतलब ये जो विकल्प है ये सही विकल्प है और ये रेस्पेक्टिवली गलत विकल्प है। बात समझ में आई, है ना। तो आप इस तरीके के प्रश्नों को ऐसे भी लगा सकते हो यदि आप समतुल्य बट्टे की तरफ नहीं जाना चाह रहे हो तो, है ना। चलो आगे बात करते हैं। और गुणा भाग की तुलना में जोड़ भाग की तरफ जा, जोड़ घटाओ की तरफ जाना बुरी बात नहीं है, अच्छी बात है, क्योंकि जोड़ घटाओ आप कर लोगे मतलब, है ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप देखो क्वेश्चन नंबर नाइन, किसी वस्तु पर प्राप्त लाभ उसकी लागत का आपके 120 प्रतिशत, ठीक है, उसकी लागत को 25 प्रतिशत बढ़ा दिया जाए और विक्रय मूल्य को नियत रखा जाए तो प्राप्त होने वाला लाभ विक्रय मूल्य के कितने प्रतिशत होगा? आपको निकटतम पूर्णांक तक आपके सही उत्तर देना है। अच्छा मान लो कोई आपके पास क्या है, सौ की कॉस्ट पर है, है ना, और उसकी आपके लाभ जो है उस कॉस्ट का 120 परसेंट, तो सौ का 120 परसेंट वन ट्वेंटी तो होगा ना यार, 120 ही होगा। तो अभी सेल कितने में होगा, बोले सौ टू ट्वेंटी में सेल हो जाएगा। अभी क्या बोल रहा है, विक्रय मूल्य को आपके नियत रखो। तो लो साहब, विक्रय मूल्य को हमने नियत रख दिया, विक्रय मूल्य को हम नहीं छेड़ने वाले हैं, है ना, विक्रय मूल्य को हम नहीं छेड़ने वाले हैं, विक्रय मूल्य को हम कांस्टेंट रखने वाले हैं, क्योंकि प्रश्न में इसने बोल दिया है। अब क्या बोल रहा है कि उसकी लागत को 25% से बढ़ा दो, तो लागत को इसको 25% से बढ़ाएंगे तो 125% हो जाएगा। आप समझना, है ना। अब आप बताओ 125 जिसकी लागत पड़ी है और 220 में आपके जो बिका है, तो इधर से तो 75 और उधर से आपके पास 20, टोटल आपके पास कितना हो गया 95, है ना। तो आपके पास कितना हुआ 95 का लाभ प्राप्त हुआ। ये आपके पास क्या है, इसका प्रॉफिट हो गया। अब क्या बोल रहा है कि बताइए होने वाला लाभ विक्रय मूल्य का कितना प्रतिशत है। अच्छा, जिसका निकालते हैं उसका भाग दे दो, तो ये आपके पास कितना हो जाएगा, ये वैल्यू हो जाएगी आपके पास ये, है ना। और यहाँ इसको 100 से गुणा कर दो तो ये परसेंटेज निकल कर आ जाएगा। बस कुछ नहीं करना है, ये बिंदी से बिंदी आउट हो गई, है ना। और यहाँ पर देखो हम आउट करते हैं इसको 2 से आउट करते हैं, तो 2 से 5 बार हो जाएगा, 2 से करेंगे तो 11 बार हो जाएगा। अभी आप जो है इधर देख लो, तो ये आपके पास देखो नौ पंचे पैंतालीस, तो ये 450, तो ये हो गया पचम पच्चीस, तो 25 इसमें और जोड़ दो तो आपके पास कितना हो जाएगा 475 हो गया। और इसमें आपके पास क्या 11 का भाग लगा दो तो कितना हो जाएगा यार, 11 चौक, है ना, 11 चौक, ठीक है ना। ये भाई साहब गलत है और ये गलत है, ठीक है। और देखो इसके बाद बचा कितना 44 3, तो ये 30 आपके पास क्या है 5, 11 तिया, है ना, तो तिया आते से 47 गलत हो गया। और आपके पास ये वाला विकल्प जो है हमारा राइट होगा। I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा, इस सवाल का उत्तर देखने में आपको आनंद भी आया होगा, है ना। आपकी इजाजत हो तो फोन उठा लूं? हेलो, चलो यार इजाजत से पहले ही फोन कट गया, खैर कोई बात नहीं, अच्छा है, अननेसेसरी डिस्टर्बेंस होता है यार। अभी आप देखिए ये आपके क्वेश्चन नंबर 9 कंप्लीट है। क्वेश्चन नंबर 9 के बाद हम आगे बात करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आप तो, आ, यदि आपके पास क्या है पॉइंट दिस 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 और point two point this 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 का गुणनफल एक से अधिक, एक से कितना अधिक होगा, मतलब इसको पता है एक से ज्यादा आ रहा है, है ना, एक से ज्यादा आ रहा है, आपको बताना है कि कितना अधिक होगा, एक से कितना अधिक होगा। चलो तो इसका मतलब अगर मान लो ये मेरा गुणा आपके ये है और इसको मैं आपके पास क्या एक से ज्यादा है, तो पक्की बात है मैं इस गुणा में आपके एक घटाऊंगा, ऐसे ही करूंगा ना, ठीक है। तो आप देखो यहाँ पॉइंट आपके पास समथिंग समथिंग समथिंग, तो अभी आप देखो यहाँ समथिंग समथिंग है तो जीरो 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 लिखना पड़ेगा ना यार आपको, बोले हाँ। अभी इस नंबर को अगर जीरो से घटाओगे तो यहाँ पे यही नंबर आएगा, है ना, ये हरा वाला नंबर आएगा। इसको अगर घटाओगे तो हरा वाला नंबर आएगा, इसको घटाओगे तो हरा वाला नंबर आएगा। तो एक बार तो जब ऐसा कुछ आएगा तो यूनिट प्लेस और टेन प्लेस और हंड्रेड प्लेस क्रैक कर लो, आंसर आ जाएगा।
है ना। और थ्री डिजिट मल्टीप्लिकेशन आपने बेसिक में पढ़ा होगा अपना, अब आप दशमलव दशमलव को तो भूल जाओ यार, है ना। आप बताओ आपके थ्री डिजिट मल्टीप्लिकेशन हमने कैसे किया था? बोले गुरुजी इकाई के अंक को इकाई के अंक से गुणा करो, उत्तर वो राइट है जिसके यूनिट प्लेस पर नो पड़ा हुआ है, है ना। ये नहीं हो सकता, ये वाला नहीं हो सकता, छह है भैया, है ना। बाकी सब जगह पे नो है, देखो यहाँ भी नो है, यहाँ भी नो है, यहाँ भी नो है, नो की संभावना बन रही है। अब आपके पास क्या, इन दो का इन दो के साथ बाह्य अंतर परिणाम ज्ञात करो। बाह्य अंतर परिणाम का मतलब क्या होता है? अंदर की संख्या का अंदर से गुणा और बाहर की संख्या का बाहर से गुणा, तो इसे हम कहते हैं बाह्य अंतर परिणाम, है ना। अभी आप देखो यहाँ पर केवल ये और ये देखना, आप देखो मैं बाहर निकाल रहा हूँ, थोड़ा सा आपको सही से समझाता हूँ यार, है ना। मेरे को लगता है कि यार कुछ गड़बड़ ना हो जाए, ये अंदर से अंदर होता है और ये बाहर से बाहर होता है, तो इसको गुणा करोगे तो जीरो और इसको गुणा करोगे तो कितना हो जाएगा आपके पास, बोले दो एक कम दो, तो उत्तर आपके पास क्या है, टेन प्लेस जो है वो दो आ रहा होगा। टेन प्लस दो केवल यही दिख रहा है, यहाँ नहीं है इसलिए गलत विकल्प हो गया, यहाँ नहीं है इसलिए गलत विकल्प हो गया, तो सही विकल्प आपके ऑप्शन नंबर तीन होगा, है ना। चुटकियों का क्वेश्चन था, आप इसके पल्ले मत पड़ना ज्यादा, है ना, वरना ये दिमाग खराब कर सकता है और पूरा पेपर बिगाड़ सकता है, है ना। चलो एक गाय 25 मीटर, बड़ा पॉपुलर क्वेश्चन है भाई साहब। एक गाय को घास के मैदान में आपके पास क्या एक कोने पर खूंटे से बांध दिया जाता है। अभी ये गाय बकरी गधा, है ना, कितनी घास चरेगा? तो आप देखना बड़ा पॉपुलर क्वेश्चन है, मैं सच बता रहा हूं, मैं पैदा नहीं हुआ था तब से आ रहा है, ठीक है। और ये जो है ना ये, ठीक है, इस तरीके से, और ये आपके पास क्या है, वो वो मैदान है, घास थोड़ी सी मस्त बनाएंगे अपन हरे हरे कलर से, ये वो चलेगा। अब मुझे बताओ अगर मैं इसको पूरा कर दूं तो ये पूरा का पूरा एक सर्कल बनेगा नहीं बनेगा? बोले हाँ गुरुजी बनेगा। तो आप बताओ इस सर्कल का चौथा हिस्सा है कि नहीं है? बोले हाँ है। और अगर आप इस एग्जाम में बैठ रहे हो तो इस टाइप के क्वेश्चन तो लगाए होंगे, और इस टाइप के क्वेश्चन लगाए होंगे तो आपको पता होना चाहिए कि यार कुछ नहीं करना है, सर्कल का एरिया निकाल के उसका वन फोर्थ करना है, आंसर टपक जाएगा, है ना। इतना इससे आसान नहीं आ सकता यार। और अगर मान लो ऐसे क्वेश्चन आपको दिल्ली पुलिस में कांस्टेबल बना रहे हैं ना, तो आपके हर वो बच्चा जो इस एग्जाम हॉल में बैठा होगा उसके पंद्रह में से पंद्रह तो आए होंगे यार। मैथमेटिक्स में तो आपके पास फिफ्टीन आउट ऑफ फिफ्टीन पक्का पक्का आ गए होंगे, मतलब पंद्रह क्वेश्चन में से पंद्रह क्वेश्चन आपके सारे राइट होंगे, एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। आप देखो ये आपके पास क्या है, पाई आर स्क्वायर, तो बाईस बटा सात है ना, फॉर्मूला क्या होता है आपका, पाई आपके आर स्क्वायर का चौथा हिस्सा है ना, तो ये बाईस बटा सात और रेडी, रेडी कितनी है इसकी रस्सी, रेडी बोलेंगे, ये इसकी रस्सी जो है वो रेडी होगी। तो ये आपके पास कितना हो गया, चौदह इंटू चौदह, सात से आपके पास ये दो बार।
सात से आपके पास कितना हो गया ये दो बार। अच्छा इधर की तरफ एक बटा चार भी लिखना था ना, तो ये एक बटा चार भी लिख दिया हमने, है ना। तो यहां से आप देखो इससे दो उधार ले लो, ये चार हो जाएगा और ये चार से चार कट जाएगा, ये बच जाएंगे ग्यारह। और इस ग्यारह को इस ग्यारह को जब आप चौदह से गुणा करोगे तो क्या आ जाएगा, बोले चार ऐसा का ऐसा ही लिख दो, चार और एक पांच लिख दो और एक ऐसा का ऐसा लिख दो, तो आंसर कितना हो जाएगा 154। तो आंसर आपके पास जो होगा वो होगा 154। ये रेस्पेक्टिवली गलत विकल्प है। ठीक है, आगे बढ़े, है ना। स्पीड ज्यादा तो नहीं है भाइयों, स्पीड ज्यादा तो नहीं है, अगर स्पीड ज्यादा है तो बता दो यार। और वैसे भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करवा रहे हैं तो क्या आपको मासूमों की तरह बिल्कुल सुस्त की तरह करवाएं यार, है ना। आप ध्यान रखना, मुर्दों का सिलेक्शन नहीं होगा, सिलेक्शन उन्हीं का होगा जिनमें जान होगी, ठीक है। तो अगर आप सुस्त हो, ढीले पड़े हुए हो, थुलथुल हो, तो मतलब आप मुर्दों की श्रेणी में हो। फुल एनर्जी रखो, आखिर में आप पुलिस डिपार्टमेंट में जाओगे यार, इतनी एनर्जी तो डिजर्व करता है यार ये डिपार्टमेंट, है ना। चौबीस घंटे की ड्यूटी है आखिर में। अभी आप देखिए, पांच मित्रों का औसत मासिक वेतन जो है बासठ हजार रुपए है। पांच मित्रों में से एक सुरेंद्र, एक आपके पास क्या है, सुरेंद्र की पदोन्नति हो जाती है। अच्छा एक मित्र का नाम बता दिया, एक है हमारे सुरेंद्र भैया, है ना। सुरेंद्र भैया की पदोन्नति हो जाती है और उसके वेतन में वृद्धि हो गई, है ना। यदि उनके वेतनों का नया औसत जो है वो चौसठ हजार दो सौ पचास रुपए है, तो सुरेंद्र के मासिक वेतन में कितनी वृद्धि हुई? सबसे पहले तो हम कुछ बातें समझते हैं। औसत में वृद्धि मतलब सब में वृद्धि, ये होता है, है ना। तो आप देखना सब में तो वृद्धि नहीं हुई है, वेतन में वृद्धि तो केवल सुरेंद्र की हुई है। मतलब अगर मैं कह रहा हूं ना कि औसत एक से बढ़ गया, तो आपने समझना है कि औसत एक से बढ़ने का मतलब है कि जितने भी आपके क्या है पर्टिकुलर है, उन सब में एक से इंक्रीमेंट लगा है, उन सब में एक से वृद्धि हुई है। तो इसका मतलब वृद्धि तो केवल सुरेंद्र की हुई है यार, प्रमोशन तो केवल सुरेंद्र का हुआ है हमारे, है ना, बाकी लोगों का प्रमोशन थोड़ी हुआ है, ठीक है। अच्छा बढ़ा कितना यार एवरेज, देखो जरा, बासठ हजार से चौसठ हो गया, बासठ से चौसठ मतलब दो, और साथ में ढाई सौ रुपए की चिल्लर और मिली है, इसका मतलब कितना हुआ दो हजार दो सौ पचास रुपए। वेरी गुड, शाबाश, दो हजार दो सौ पचास रुपए। बासठ हजार से चौसठ हजार तो दो हजार, और आपके पास और 250 और मिला है, तो मेरे 2250 रुपए वृद्धि हुई है। ये 2250 रुपए एक आदमी का बढ़ा है, तो पांच आदमियों का कितना बढ़ेगा? बोले गुरुजी पांच आदमी का इतना बढ़ेगा, है ना। तो निकाल लो यार, ये आपके पास कितना हो गया, आपके बोले ये जो 2000 इंटू पांच दस हजार हो गया सर, ये 10,000 तो एक हो गया, प्लस आपके पास क्या है ढाई सौ ढाई सौ रुपए के चार नोट, मतलब चार तो कितना एक हजार, और एक हजार आपके पास क्या है साथ में ढाई सौ रुपए और हो जाएगा, तो कितना हो गया बारह सौ पचास, है ना। तो कितना हो जाएगा दस हजार में आपके पास क्या है ग्यारह हजार दो सौ पचास। ढूंढो यार कहाँ पड़ा हुआ है, ग्यारह हजार दो सौ पचास, ये रहा ग्यारह हजार दो सौ पचास। ऑप्शन नंबर तीन जो है वो राइट विकल्प है, ये गलत विकल्प है, ये भी गलत विकल्प है, ये भी गलत विकल्प है। बात समझ में आई? देखो औसत में वृद्धि मतलब सब में वृद्धि। मेरा औसत में बढ़ा तो एक आदमी की कितनी हुई, बोले एक आदमी की आपके बाईस सौ पचास रुपए हुई, लेकिन वृद्धि सबकी नहीं हुई है। ये सारी वृद्धि जो वर्चुअल दिख रही है ना कि सबके में बाईस सौ पचास बाईस सौ पचास बढ़े, बेसिकली हमारे सुरेंद्र भैया के पैसे हैं जो इन औसत वालों ने बांटे हैं, है ना। तो आपके पास क्या है, सुरेंद्र भैया के टोटल कितने पैसे हो गए, बोले बाईस सौ पचास इंटू पांच, हिसाब किताब लगा लिया, है ना। हिसाब किताब लगाने में, नोटों का हिसाब किताब लगाने में तो आप एक्सपर्ट हो। दो दो हजार के पांच नोट मतलब दस हजार रुपए एक, और ढाई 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 सौ रुपए के चार मतलब आपके एक हजार, एक ढाई सौ बच गया तो ग्यारह हजार आपके क्या है दो सौ पचास, और ग्यारह हजार दो सौ पचास आपके सुरेंद्र की पदोन्नति हो गई जो उसकी आपके क्या है वेतन में हुई थी। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह आपसे बोल रहा है कि एक व्यक्ति अपनी मासिक आय का बाईस प्रतिशत घर के किराए पर, चौवालीस प्रतिशत आपके घरेलू खर्चों और राशन पर, और शेष आय का पचास प्रतिशत बच्चों की शिक्षा और अन्य। अच्छा तो यार शेष बोल रहा है यार, शेष का है ना, यहां तक तो भैया जो है शेष वेश नहीं बोल रहे हैं, लेकिन ये आखिरी में इसने शेष बोल दिया है ना। तो शेष का फिफ्टी परसेंट आपके शिक्षा और अन्य मदों पर खर्च करता है, और यदि उसके बाद मासिक बचत अड़तीस सौ रुपए है तो बताइए शिक्षा और अन्य मदों पर किया जाने वाला खर्च रुपए में कितना होगा। जिस संगीनता से मैंने ये प्रश्न पढ़ा है ना, उतनी इज्जत देने लायक है नहीं है क्वेश्चन, है ना। मतलब ऐसा क्वेश्चन है इसकी फुल बेइज्जती कर दो। आप एक बार बताओ, जो टोटल पैसा बचा वो रिमाइंडर अमाउंट था, और रिमाइंडर अमाउंट का फिफ्टी फिफ्टी परसेंट करोगे और एक फिफ्टी परसेंट हिस्सा अड़तीस सौ है तो दूसरा हिस्सा भी तो अड़तीस सौ ही होगा। ये समझ में आया बात को? आप देखना, ये कुछ खर्चा करता हुआ लाया, ये शेष बच गया। अब इसके दो हिस्से कर दिए, एक हिस्सा कितना बचा अड़तीस सौ और फिफ्टी परसेंट हमने खर्च किया है, तो यार ये अड़तीस सौ बचा है तो फिफ्टी परसेंट भी तो अड़तीस सौ ही होगा, है ना। पागल बना रहा है जबरदस्ती का, है ना। ये आपके पास क्या है, दो सेकंड से कम का सवाल था, है ना। और उत्तर आपके पास क्या होगा, ये होगा, और ये विकल्प रेस्पेक्टिवली आपके गलत हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर आपके पास जो डी है वो आपके क्या होगा, सॉरी ऑप्शन नंबर तीन जो है वो आपके राइट होगा, तीन हजार आठ सौ, है ना। जिस तरीके से क्वेश्चन है, मतलब ऐसे डरा रहा था जबरदस्ती। अगला क्वेश्चन आपसे क्या बोल रहा है कि आपके जो है this into this into this की विमाओं को, विमा वाले लोहे के एक घनाभ को पिघलाकर एक आपके ठोस गोला बनाया जाता है। गोले की त्रिज्या सेंटीमीटर में कितनी होगी? पाई की वैल्यू आप कंसीडर करो बाईस बटा सात। वेरी गुड, शाबाश, बहुत बढ़िया। तो आप देखो यहाँ पर हमें क्या करना है, हमें सबसे पहले तो गोले का आयतन पता होना चाहिए, घनाभ का आयतन पता होना चाहिए। घनाभ का आयतन क्या होता है, बोले L into B into H, है ना। गोले का कितना होता है, बोले गोले का होता है चार बटा तीन पाई आर क्यूब, ये वैल्यू पता होनी चाहिए ना।
तो ये आपके पास कितना हो गया, चार बटा तीन पाई, पाई आपके पास क्या है बाईस बटा सात। ध्यान रखना पेपर सोल्व करवा रहा हूँ, ठीक है, नन्हे मुन्नों की तरह नहीं लिखवाऊंगा तुम्हें कि पहले फॉर्मूला लिखाऊंगा फिर मान पुट करूंगा, ठीक है। आप जो है एनफ मैच्योर हो, और अगर आप इस वीडियो को देखने आए हो तो आपके जो बेसिक फंडामेंटल है वो सारे के सारे पढ़कर ही आए होंगे इधर उधर से आप। और अगर सब कुछ पढ़कर आए हो ना और प्रीवियस ईयर के हिसाब से आए हो तो फिर आप प्रैक्टिस के हिसाब से आए हो, है ना। तो उसी तरीके से रहो और उसी मूड में भी रहो। अगर आपको मेरे से बेसिक पढ़ना है ना तो आप जो है मेरा मॉर्निंग में जो बैच चलते हैं आपके, उन बैचेस के अंदर आप आ सकते हो। यूट्यूब पे डेली लाइव रहता हूँ मैं। इसके अलावा प्लेलिस्ट में काफी सारे लेक्चर अवेलेबल है और मैथ्स के आप वो डिस्कस करो, वो पढ़ो और अपने बेसिक इंप्रूव करो, और फिर इस तरीके के खतार खतरनाक आपके क्या है बैचों में आओ, है ना, जहां पर आपको सीधे के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाने हैं। कि प्रीवियस ईयर में आपके बेसिक्स नहीं पढ़ाए जा सकते यार, है ना। इस बात का विशेष ध्यान रखना आप। ये आपके पास क्या होगा चार बटा तीन, ये वैल्यू आपके पास बाई, और अभी आपके पास आर क्यूब है जो मुझे पता ही नहीं है, वो ज्ञात करवा रहा है त्रिज्या को, तो ये गोले की त्रिज्या ज्ञात करो आर क्यूब, है ना। और ये किसके बराबर है, बोले ये घनाभ के आयतन के बराबर होगा। ये जो दिख रहा है ना आपको क्यूबॉइड, इसके आपके वॉल्यूम के बराबर। और ये क्या होगा आपके पास चौबीस पॉइंट पांच इंटू सोलह पॉइंट आपके पास पांच इंटू बारह, सारे सेंटीमीटर में है तो चिंता की कोई बात नहीं है, है ना। अभी जो है कोई यूनिट कन्वर्जन नहीं होगा। चलो यार अब इस क्वेश्चन में आपके पास क्या कुश्ती लगाओ यार इसके अंदर। आप देखो पहली तो चीज ये चार से कट गया, चार से कितनी बार कट गया, तीन बार, है ना। यार ये बहुत तगड़ा है, आपके पास पावर तीन, मतलब आपके घनमूल भी निकालना पड़ेगा इसके अंदर। चलो और देखते हैं अपन। आप बताओ मैं क्या ऐसा कर सकता हूं, अगर आपकी इजाजत हो तो ऐसा कर सकता हूं? आप बोलोगे यस सर आप कर सकते हो, ऐसा करना बड़ा आसान है। अभी आप देखना और देखते हैं अपन। हम बात करते हैं यहाँ से पांच से कैंसिल आउट हो रहा है ये, तो पांच से दो बार, है ना, और पांच से कैंसिल आउट करते हैं तो पांच चौक बीस, है ना, चार बचेगा पांच नाम पैंतालीस। दोबारा देखो जरा, पांच दूनी दस और पांच आपके पास क्या है तिया और पांच एकम, है ना, पांच तिया ही आएगा, है ना, पांच तिया आपके पास पंद्रह और फिर आपके पास पांच तिया पंद्रह। अच्छा ग्यारह से कैंसिल आउट हो रहा है, ग्यारह से आपके पास क्या है दो बार, और ये ग्यारह से आपके पास कितनी बार जाएगा, तीन बार जाएगा, ठीक है ना। अब आप देखना इन भाई साहब को इधर इकट्ठा करो, तो ये आपके तीन भाई थे और ये आपके पास क्या हो गए तीन भाई। अच्छा और देखो यहाँ पर ये तीन को इधर से हटाओ और इनके बिछड़े हुए भाइयों से मिलाओ, ये आपके पास क्या हो गए तीन भाई, है ना। अच्छा इस उनचास को क्या आप ऐसे लिख सकते हो? बोले हाँ गुरुजी लिख सकते हैं। तो इन सात को भी यहाँ से हटाओ और ये आपके पास क्या सात को ऐसे लिखो।
है ना। अब ये पावर तीन है ना, इसको हटाओ, और आपके पास पावर तीन का मतलब आपको समझ में आया था होगा कि इसकी हमें क्या करना है, आपके तीसरा रूट निकालना है, और तीसरे रूट का मतलब है कि तीन सेट में से एक सेट निकालना है, है ना। ये आपने बेसिक्स में पढ़ा होगा आपके। तो आपके तीसरे मूल का मतलब है कि हर तीन सेट में से एक सेट निकालना है। अब आप मुझे बताओ, इस तीन सेट में से एक सेट निकाल दिया, इस तीन के सेट में से एक सेट निकाल दिया, और इस तीन के सेट में से आपके एक सेट निकाल दिया। सात या इक्कीस का आधा कर दो, इक्कीस का आधा करोगे तो दस पॉइंट पांच हो जाएगा और ये आंसर आएगा। I hope आपको जो है तरीका बढ़िया लगा होगा, है ना, और सवाल को जिस तरीके से आपके हमने निकाल के लेके गए हैं वो भी आपको बढ़िया लगा होगा। और अगर बढ़िया लगा है ना तो पक्की बात है आपके एक लाइक बनता है, है ना। और चैनल पे नए हो ना तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। हम लोग डेली मिलेंगे फिर तो। अभी आप देखना, इसके बाद हमारे जो दिल्ली पुलिस का आपके जो खाता है, पंद्रह क्वेश्चन आते हैं और पंद्रह क्वेश्चन का आखिरी क्वेश्चन है हमारा, है ना। और अगर आप इस वीडियो को अभी तक देख रहे हो ना पक्का, तो इसका मतलब ये है कि आप जो है रेगुलर हमारे चैनल के साथ बने रहोगे। इसके अलावा अगर आप रेगुलर हमारे चैनल के साथ बने रहोगे ना तो फिर आपके बेल आइकन दबाना जरूर बनता है, क्योंकि आपने सब्सक्राइब कर लिया है। अगर आपने बेल आइकन नहीं दबाया है तो हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको नहीं मिलेंगे। अगर नोटिफिकेशन नहीं मिलेंगे तो लाइव क्लास में कैसे आओगे यार? लाइव क्लास में ही तो मजे हैं, जिंदगी के मजे ही लाइव क्लास में हैं, ठीक है। रिकॉर्डेड में कहाँ मजे। वह छोटी से छोटी संख्या जिसमें आपके पास क्या है, इसको जोड़ने पर योगफल जो है रेस्पेक्टिवली इन संख्याओं से पूर्णतया विभाजित हो जाता है, क्या होगी, है ना, ये है। अच्छा एक बात बताओ यार, इन सब का भाग लगाओगे थोड़ी, है ना। हम क्या है, इन सब का एलसीएम निकाल लेते हैं। तो इसका एलसीएम कितना आ जाएगा, बोले एलसीएम गुरुजी बीस आएगा। कितना आएगा, बीस आएगा। चार पंजे बीस में भी जा रहा है, दो से भी जा रहा है, तो बीस ही होगा यार। बीस से छोटी एक भी संख्या नहीं जिसमें इन सबका भाग चला जाए। हिसाब किताब लगा लो यार आप, है ना, बीस ही है। तो अब देखो अगर बीस का भाग जा रहा है और पूरी पूरी बार जा रहा है तो पक्की बात है यूनिट प्लेस पर आपके दस जीरो होना चाहिए, क्योंकि यूनिट प्लेस पर जब जीरो होगा तभी पूरी पूरी बार भाग जाएगा। अगर मैं इसको क्रैक करता हूं तो दो इंटू दस होगा। अब आप बताओ, आप कह रहे हो कि किसी संख्या में दस का पूरी पूरी बार भाग जा रहा है, तो यूं ही थोड़ी कोई हलवा थोड़ी हो दस का भाग पूरी पूरी बार चल जाएगा। यूनिट प्लेस पर आपके जीरो होना चाहिए, तब जाके जीरो से जीरो कटेगी और दस का भाग पूरी पूरी बार जाएगा, है ना। आप बताओ इस दो में आपके पास क्या है, अगर आप ये जीरो जोड़ोगे तो यूनिट प्लेस पे क्या आ रहा है, दो, है ना, तो कहां कटा है, नहीं कटना ना, इसलिए गलत है। अभी दो में पांच जोड़ोगे सात, तो कहां कटा यार, गलत है। अभी दो में छह जोड़ोगे तो आठ, ये गलत है। दो में आठ जोड़ोगे तो दस, दस मतलब यूनिट प्लेस पे क्या आने वाला है आपके पास, जीरो, और अभी जीरो हमारे इस जीरो से कट जाएगा, इसलिए विकल्प जो है वो ये राइट रहने वाला है। बाकी और कोई तिगड़म मत लगाना भाई साहब इस तरीके के प्रश्नों में।
तो अगर आप इसी तरीके की आपके पास क्या है प्रीवियस ईयर एग्जाम पेपर के सॉल्यूशन देखना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में एक प्यारा सा कमेंट ड्रॉप जरूर करना, है ना। और आपके क्या है, मुझे बड़ा आपके क्या है मोटिवेशन मिलेगा कि अगर आपको लगता है कि इस तरीके की मतलब दिल्ली पुलिस की आपके इस पूरे के पूरे आपके जो पेपर हैं उसमें मैथ्स के सारे क्वेश्चन मैं आपको सोल्व करवा दूं, और अगर आपके कमेंट बॉक्स में मुझे इस तरीके के मैसेज देखने को मिले तो मैं जो है कंफर्म इससे आगे का वीडियो जरूर बनाऊंगा। तो आज के लिए इतना काफी है, बाकी की बातें हम अगले वीडियो में करेंगे। तब तक आप सभी लोग अपना ख्याल रखिए, पढ़िए और आपके क्या है याद जरूर करिए। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।